Hi everyone and welcome to Cafe Pedia. तो आज की वीडियो को भी हम लोग बहुत ही रॉ वे में आपको समझाने की कोशिश करेंगे कि कैसे बचे हुए टाइम में आप लोग अपने मैथ्स को क्लियर कर सकते हो। अब ये वीडियो को दो तरह के लोग देख सकते हैं, एक जिन्होंने अभी तक पढ़ाई जीरो करी है और एक जिन्होंने यार थोड़ा मोड़ा तो पढ़ ही लिया है, लगभग इतना पढ़ लिया है कि तुम्हें पता है कि हाँ तुम अब रिवीजन बेसिस पे जाओगे या फिर तुम सैंपल पेपर या इन बाकी चीज़ों की प्रैक्टिस करोगे। ठीक है, एक चीज़ मैं यहाँ पर बहुत ही ध्यान से बता दूं आपको कि जो बच्चे जीरो पढ़े हैं वो भी कहीं ना कहीं सैंपल पेपर तो प्रैक्टिस करेंगे ही करेंगे। वो कैसे करेंगे वो मैं आपको सब कुछ समझाने वाला हूं। और हाँ, इस वीडियो को मैं जितना हो सकता है उतना रॉ रखूंगा, तो कोई ऐसा प्रॉपर वे में ये नहीं जा सकता है, तो प्लीज़ मेक श्योर करो कि कुछ नोट्स बना लो, अपने एक पेज पे लिख लो, जैसे जो चीज़ों को बता रहा हूँ वैसे करने की कोशिश करना, ये तुम्हारा काफ़ी ज़्यादा हेल्प कर सकती है, इसकी तो मैं गारंटी लेता हूँ। नाउ अब मैथ्स जैसे सब्जेक्ट में जो सबसे बड़ी गलती आप क्या कर रहे हो, आप इस चीज को नहीं देख रहे हो, आप इस मार्क्स डिस्ट्रीब्यूशन चार्ट को नहीं देख रहे हो। ठीक है, आप बिल्कुल ध्यान से देखोगे, आप पूरा का पूरा जो कंसंट्रेशन इस 80 पीरियड्स पे यानी कि इस 80 आवर्स पे लगा रहे हो, जो कि आपका कैलकुलस वाला पार्ट, ये आपको अराउंड 35 मार्क्स देके जा रहा है। बाकी रेस्ट आपके जितने भी चैप्टर्स है अगर आप उस पर ध्यान दोगे तो वो आपको उसके अलावा के 45 मार्क्स इन टोटल दे के जाएगा। ठीक है, मैं आपको बता दूं कि इस 35 मार्क्स को स्कोर करना आपके लिए बहुत ज्यादा टफ है, लेकिन इस 45 मार्क्स को स्कोर करना आपके लिए बहुत ही ज्यादा ईजी। ठीक है, ये 35 मार्क्स में अगर आप कितना भी पढ़ लो अभी से 5 दिन लगातार भी, तो आप इसमें मैक्स टू मैक्स स्कोर कर पाओगे, वो होगा 20 से 25 मार्क्स। लेकिन इस 45 मार्क्स की मैं बात करूं तो इस 45 मार्क्स में अगर आप अपने 4 दिन अच्छे से अगर पूरी तरीके से देते हो तो आप आराम से 40 अबव स्कोर कर लोगे। कैसे कर लोगे वो मैं आपको बताऊंगा, आपको कहां से पढ़ना और कौन से क्वेश्चन करने हैं काफी ज्यादा डिटेल में। ठीक है, अब सबसे पहले बात कर लेते हैं कि हमें पढ़ना क्या क्या होगा। देखो, हमें पढ़ना होगा रिलेशन एंड फंक्शन वाली यूनिट और जो भी यूनिट जो कि हमारे कैलकुलस से अलावा है। ठीक है, अगर हमारे पास लास्ट में जाके थोड़ा सा टाइम बचता है, जिस टाइम में हम उस टाइम को यूटिलाइज करके पूरी तरीके से डिफरेंशिएशन वाला पार्ट कर सकते हैं तो हम उसे कर लेंगे। एटलीस्ट हम लोग उसका मेथड सीख लेंगे कि how to solve the derivation कैसे करते हैं बेसिकली। तो ये अगर आप समझ जाओगे तो आपके लिए थोड़ा सा ज्यादा आसान हो जाएगा। ठीक है, ये आपको कुछ एडिशनल के 2 से 4 मार्क्स देके जाने वाला है और हो सकता है कि आपके इंटीग्रेशन और डिफरेंशिएशन जैसे क्वेश्चन को आपको अटेंड करने में भी ये काफी ज्यादा हेल्प करे। ठीक है, नाउ लेट्स कम टू कि हम लोग करने क्या वाले हैं। देखो यार, सबसे पहली बात है कि आज के दिन को अगर हम लोग ले लें, क्योंकि यार एक चीज तो मैं बता देता हूं, अगले जो भी 4-5 दिन हमारे पास है मैथ्स के एग्जाम से पहले, ये होने वाले हैं आपके टोटली स्लीपलेस नाइट्स। ये 4 दिन आपके लिए होने वाले हैं स्लीपलेस। मैं एकदम ये चीज क्लियर क्यों बोल रहा हूं, क्योंकि बाकी सब्जेक्ट्स में आपके लिए क्या था कि आपको बस वीडियो देखनी होती थी, आप वीडियो देखते थे, आप वीडियो के हिसाब से एक्ट करते थे, आप उस वीडियो को देख के अपने नोट्स वगैरह बनाते थे और आप उस हिसाब से पढ़ाई कर लेते थे। ठीक है, हो सकता है कि आप कुछ चीज़ों को सस्टेन कर पाते हो, बट मैथ्स जैसे सब्जेक्ट में क्या होता है कि इसमें आपको पूरी तरीके से सॉल्विंग करनी पड़ेगी और उसी सॉल्विंग के थ्रू आप कुछ ना कुछ कर पाओगे, नहीं तो नहीं भी कर पाओगे।
नाउ अब सबसे पहली बात ये याद रख लो कि तुम्हारी जो पूरी की पूरी प्रायोरिटी होनी चाहिए वो उन 45 मार्क्स को लेके होनी चाहिए जिन 45 मार्क्स को मैंने आपको प्रायोरिटी पे रखने कहा है, जो कि एक्सेप्ट कैलकुलस वाले आपके पार्ट है, ठीक है। अब इस एक्सेप्ट कैलकुलस वाले पार्ट के लिए आप जो वीडियोस देखोगे वो मैं अभी आपको बताने के लिए जा रहा हूं, ठीक है। मैं यहां पर वीडियोस के लिए तीन चैनल्स लेके आ रहा हूं। अगर आपको मेरे पे ट्रस्ट है तो आप देखना, अगर आपको मेरे पे ट्रस्ट नहीं है तो आप अपना कोई भी चैनल उठा सकते हैं। हालांकि मैंने सिर्फ उन्हीं चैनल्स को इसमें से फिल्टर आउट किया है जो मुझे लगता है कि आपको कम समय में ज्यादा से ज्यादा नॉलेज दे सकते हैं, ताकि आप अपनी एनसीईआरटी को तो एक अच्छे लेवल पे सॉल्व कर पाओ। तो सबसे पहले मैं आपको बोलना चाहूंगा कि आप लोग वीएम सर यानी कि विशाल महाजन सर के देख सकते हो। आप अगर सर्च करोगे विशाल महाजन सर करके तो आपको जो सेकंड नंबर पे भी वीडियो आएगी, आप उनकी वीडियो जाके देख सकते हो। वीएम सर मैथ्स क्लासेस करके आपको मिल जाएगा। उनके वीडियो में आप लोगों को क्या होगा, देखो वो वीडियोस जो है उनके वो ऐसे रेगुलर बेसिस पे आपको नहीं दिखेंगे, बट मैं आपको एक चीज बताता हूँ, आप प्लेलिस्ट में चल जाना, आप उनके वीडियो देखना। वाई? क्योंकि उसमें वो जो चीज यूज कर रहे हैं वो है प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस। तो उनके वीडियो जितने भी वन शॉट वाले उसमें इतने प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है जिसमें कि लड़ने की थोड़े से ज्यादा चांसेस हो जाते हैं, तो इससे आपका एक वो क्वेश्चन भी प्रैक्टिस हो जाता है जिसके एग्जाम में आने की चांसेस थोड़ी ज्यादा हो जाती है, ठीक है। सेकंड चैनल जो है मेरे तरफ से वो रहेगा मैथ्स डैडी, आप मैथ्स डैडी से देख सकते हो, ठीक है। या फिर अगर आपको किसी भी दूसरे ब्रांड के चैनल पे भी अगर राहुल धाकड़ सर जो कि इस चैनल के वो हैं, होस्ट है कह लो, उनकी वीडियो दिख जाती है तो that is more than enough, ठीक है। अब उन बच्चों के लिए जो बच्चे चाहते हैं कम से कम मिनिमम मिनिमम टाइम में हो जाए, 10-10 मिनट की वीडियो देख के काम हो जाए, तो जीनियस लर्निंग करके चैनल होगा, जीनियस लर्निंग क्लासेस करके, ठीक है। 2019 के बाद से इस पे वीडियो नहीं आई है, पहली बता दे रहा हूं, तो प्लेलिस्ट में चले जाना। जो भी आपके मैथ के चैप्टर है, ज्यादा चैप्टर के नहीं मिलेंगे आपको, 4-5 चैप्टर, मतलब ये 45 मार्क्स वाले के तो वीडियो मिल जाएंगे आपको, वहां पर दे रखे होंगे। तो इनके आप वीडियोस देखोगे तो मतलब 9 से 10 मिनट की वीडियो रहती है मैक्स टू मैक्स, और इस 9 से 10 मिनट की वीडियो में आप आराम से एक एक्सरसाइज सॉल्व कर लोगे। तो अगर आप ऑन एन एवरेज देखोगे तो एक चैप्टर पे आपको अराउंड 50 मिनट से लेके एक घंटे की वीडियो देखनी है, और उसके बेसिस पे आप आराम से एक चैप्टर सॉल्व कर पाओगे। And I am talking about big chapters, ज्यादातर चैप्टर में 3 से 4 एक्सरसाइजेज है, वो भी मोर, मतलब कि मैक्सिमम लेके चल रहा हूं मैं, ठीक है। अब आपको मैं एक चीज बता देता हूं, बहुत ही ध्यान से सुनना। जो भी आपके ऐसे क्वेश्चंस रहेंगे, आप क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करोगे मैं बता देता हूं। सबसे पहली बात है कि आप तो भैया स्टिक रहोगे विथ your NCERT, ठीक है। अब एनसीईआरटी के आप क्वेश्चंस बना रहे होंगे, एक्सरसाइज वाले बना रहे होंगे, ठीक है। जब भी आप क्वेश्चन बनाओगे तो एक एक्सरसाइज में मान लो कि अराउंड 11 क्वेश्चन है, तो उस 11 को आपको बनाने की जरूरत नहीं है। आप उसमें से देख लो कि उसमें एक एक्सरसाइज में मान लो 3 पैटर्न के क्वेश्चन रहेंगे मैक्स टू मैक्स, 3 पैटर्न, बाकी जो रहेंगे वो रिपीटेशन रहेगी, उसकी लेवल की रहेगी। तो इसमें से आप क्या करना, इजी वाले जो क्वेश्चन जो आपको देख के ही पता चल रहा है वीडियो देखने के बाद कि ये तो मैं बना ही लूंगा, ठीक है। अब इतने ओवर कॉन्फिडेंट मत हो जाना कि खुद को ही डी एनालाइज कर दो, लेकिन इतना एनालाइज कर लो खुद को कि तुमको पता होना चाहिए कि क्या बनेगा। खुद से ऑनेस्ट हो जाओगे, काम आसान हो जाएगा, नहीं तो वही होगा कि एग्जाम में बैठोगे और कुछ नहीं बनेगा। तो अगर वो क्वेश्चन लगते हैं तुमको जो तुमसे सॉल्व हो सकते हैं एकदम आराम से बिना किसी दिक्कत के, तो तुम इसमें सिर्फ मीडियम और हार्ड टाइप के क्वेश्चन को ही सॉल्व करने का सोचना या फिर देखना, ठीक है।
एक चीज बहुत प्रायोरिटी से बता रहा हूं, जिस चीज का बिल्कुल ध्यान रखना कि आपके जितने भी क्वेश्चंस हैं इस 45 मार्क्स वाले पार्ट के, जो मैं आपको बता रहा हूं एक्सेप्ट कैलकुलस वाले पार्ट के, इस क्वेश्चन में आपको एक्सरसाइज से ही ज्यादातर क्वेश्चन उठेंगे और ज्यादा से ज्यादा प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से उठेंगे। तो इनके एक्सरसाइज और previous year question more than enough होंगे। एक चैप्टर में मैंने ऑन एन एवरेज काउंटिंग करी है तो सारे एक्सरसाइजेस को मिला के अराउंड 35 से 40 क्वेश्चन ये मैक्सिमम लेके चल रहा हूं मैं, मैक्सिमम अमाउंट ऑफ क्वेश्चन है ये। जिन 35 से 40 क्वेश्चन में आप अराउंड अराउंड 20 क्वेश्चन बनाओगे मैक्स टू मैक्स, और उस 20 क्वेश्चन को बनाने के लिए आपको एक चैप्टर पे 3 से 4 घंटे का टाइम जाएगा, जिसके बाद आप एक शॉर्ट गैप लेके तुरंत तुरंत दूसरे चैप्टर पे मूव करोगे। क्योंकि देखो मैंने पहले ही बोल दिया है कि you have to forget your sleep, तो तुमको अपना स्लीप तो भैया भूलना पड़ेगा ही फॉर the next 4 days. अब एक चीज बता देता हूं, बहुत ही ध्यान से सुन लो कैसे काम करना है, ठीक है। अब वो बच्चे जो चाह रहे हैं जल्दी से सारी चीजों को निपटाएं, तो आपको मैं बता दूं कि इसके अलावा में आप ये कर सकते हो, ये कर सकते हो कि आप एक सेकंड देना, राइट, तो डे वन में आप क्या कर लो भैया कि आप डे वन में relation function, inverse, trigo, matrices और डिटर्मिनेंट कर लो डे वन में, ठीक है। डे टू में आप क्या कर लो कि आप आ, इसके बाद के जितने भी चैप्टर्स है उसको करो। बेसिकली आप क्या कर लो, आप लीनियर प्रोग्रामिंग कर लो, आप प्रोबेबिलिटी कर सकते हो, आप वेक्टर कर सकते हो, आप थ्री डी भी कर सकते हो, ठीक है। ये टोटली आपका डिपेंड करता है कि आप किस लेवल पे जो पढ़ाई है अपनी उसको आप कर पाते हो। कुछ बच्चे एक दिन में 3 चैप्टर कर पाएंगे तो गुड टू गो, कोई दिक्कत नहीं है। इसके अलावा आप वही 3 चैप्टर करो, ठीक है। तो ऐसा है यहाँ पे कि आप इस रेशियो को 3 3 3 करके 3 दिन में बांट दो तो आपके चैप्टर्स हो जाएंगे, नहीं तो आप इस रेशियो को यार 4 4 करके 2 दिन में भी बांट सकते हो। ये तो टोटली आपके स्किल्स पे है, लेकिन मेरे को पता है कि एक कॉमन ह्यूमन बीइंग 3-3 चैप्टर ही कर पाएगा एक दिन के, ठीक है। डिफिकल्टी लेवल की बात करूं तो इन सब चैप्टर में एक खासियत क्या है कि इनकी डिफिकल्टी लेवल काफी ज्यादा लो है, ठीक है। डिफिकल्टी लेवल काफी ज्यादा लो होने की वजह से क्या होता है कि आप इन चीजों को ग्रैब कर पाओगे इजीली, आप इन चीजों को समझ पाओगे इजीली और आपके लिए चीजें काफी ज्यादा आसान रहेंगी, आपको उतना डिफिकल्ट फेस करना नहीं पड़ेगा, ठीक है। इस वजह से मैं आपको बता दूं कि आप किसी भी चैप्टर को इसमें से इग्नोर मत करना। रिलेशन फंक्शन ट्रिगो से कुछ कुछ ऐसे क्वेश्चन होंगे जो डेफिनेटली आएंगे, ठीक है। इनवर्स ट्रिगो से, मैट्रिसेस डिटर्मिनेंट से एक ए इनवर्स का क्वेश्चन और एक मैट्रिक्स कैलकुलेशन का क्वेश्चन जरूर आएगा, ठीक है। इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि लीनियर प्रोग्रामिंग तो भैया गिन के 15-16 आपको वर्ड प्रॉब्लम्स करने जो आप कर लेते हो तो आपको समझ में आ जाता है, क्योंकि इसमें आपको शेडिंग करनी होती है कि कौन सा पार्ट होगा जिसमें कि वो लाई कर सकता है, ठीक है। ये एक्चुअली हम लोग एमबीए में डिसीजन साइंस में भी पढ़ रहे हैं, इसलिए मेरे को अभी याद आ रहा है, ठीक है। देख ही रहे हो फॉर्मल वॉर्मल पहन के बैठा हूँ, जस्ट कॉलेज से आया हूँ। तो इसके अलावा आपको प्रोबेबिलिटी थोड़ा टफ लग सकता है, इसमें थोड़ा परमुटेशन कॉम्बिनेशन का कॉन्सेप्ट है, लेकिन समझ जाओगे बेस थ्योरम उतना कुछ दिक्कत नहीं देगी। और वेक्टर थ्री डी को थोड़ा प्रायोरिटी में रखना, क्वेश्चन की संख्या बहुत ज्यादा बन जाती है इनसे, ठीक है, ये याद रखना। ये सारे के सारे चैप्टर के साथ जो सबसे बड़ी खास बात है वो ये है कि ये चारे चैप्टर सिर्फ और सिर्फ एनसीईआरटी और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पे ज्यादा रिलाई करते हैं। और अगर आप सिर्फ इस 45 मार्क्स के लिए मेहनत करना चाहते हो, सिर्फ आप पास होने के लिए मेहनत करना चाहते हो, तो ये करके आप चौथे दिन पे सैंपल पेपर बना के इनको कवर अप कर लेना। लेकिन मैं मेरी मतलब एक सजेशन लेना चाहोगे तो मैं इतना ही कहूंगा कि यार थोड़ा सा हल्का सा अपन क्या ट्राई कर रहे हैं, हल्का सा अपन ट्राई ये कर रहे हैं कि हम लोग तीन तीन चैप्टर करके तीन दिन में निपटा ले और चौथे दिन एटलीस्ट हम लोग कंटिन्यूटी एंड डिफरेंशिएबिलिटी वाला चैप्टर तो देख ही ले, इस लेवल पे देख ले कि अगर उसकी क्वेश्चन आए तो अपन अटेम्प्ट कर पाए, ताकि अपन कहीं ना कहीं यार वो 50 मार्क्स वाले से थोड़ा सा ऊपर आ जाए। बस मैं यही कह रहा हूं कि 50 प्लस अपना स्कोर काइंड ऑफ हो जाए, ठीक है। तो अभी क्या होगा, प्रायोरिटाइज करेंगे चीजों को उसी अकॉर्डिंग। अभी तुम्हारे पास इनफ टाइम है, दिन के 24 घंटे हैं, ठीक है। 4-5 घंटे से ज्यादा नींद तो भूल जाओ यार, बोर्ड्स में थोड़े डार्क सर्कल आएंगे, कोई बात नहीं, बाद में बहुत सारा सीरम वगैरह आता है, भैया भी उसकी ऐड कर देंगे, चैनल पे लगा लेना, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अभी अभी you can't delay, अभी जितना हो सकता है मैक्सिमम देना है, ठीक है। फिजिक्स निपट चुका है, केमिस्ट्री निपट चुका है, इंग्लिश निपट चुका है, यही है जो अब असली खेल बचा है, इसके बाद खेल खत्म हो जाने वाला है। तो इस असली खेल पे लग जाओ और मेरा सबको ऑल द बेस्ट है। मैं मैथ्स से मैथ्स के लिए दो वीडियोस और अपलोड करूंगा मोस्ट प्रोबेबली, जो कि आपकी काफी ज्यादा हेल्प करेगी। मैं ट्राई करूंगा आपको वो वीडियोस जल्दी से जल्दी पहुंचाने की, ठीक है। तब तक के लिए अपना ख्याल रखना, bye bye, take care and peace, जय हिंद, वंदे मातरम।